नमस्कार, राधे कृष्णा। प्रोबेशन में ट्रांसफ़र को लेकर चर्चाएँ चल रही है। कल नोटिफिकेशन आया था सरकार द्वारा कि प्रोबेशन में जो ट्रांसफ़र हुए हैं पाँच साल में वो बताई जाए, उनकी न्यूज़ दी जाए। और आज अखबार में ऐसा आ रहा है कि प्रोबेशन में जो ट्रांसफ़र हुए हैं, एमजीजीएस में जो हुए हैं उनके बारे में बताया जाए। तो उनकी शर्तें भी थी इस प्रकार की कि एमजीजीएस में प्रोबेशन वाले कार्मिक हैं, उनका स्थायीकरण जो है मूल जिले से होगा और उसी के अनुसार उनको लिया गया था। लेकिन सरकार इनकी न्यूज़ मांग रही है। अब बात यह है, एमजीजीएस को लेकर काफ़ी हंगामे पिछले साल हुए थे, जहां पिछले सरकार से, गहलोत सरकार से तृतीय श्रेणी अध्यापक ट्रांसफ़र के लिए मांग कर रहे थे, आमरण अनशन किया था, काफ़ी आंदोलन हुए, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। अब जाती हुई सरकार से सबको उम्मीद थी कि ये सरकार ट्रांसफ़र करेगी, लेकिन उन्होंने एमजीजीएस के विद्यालय खोले और एमजीजीएस के विद्यालय के बाद इन्होंने उनमें शिक्षक भरपूर मात्रा में नहीं लगाए। अड़तालीस हज़ार शिक्षकों ने फॉर्म भरा, तीस हज़ार शिक्षक लगभग उत्तीर्ण होते हैं, तीस हज़ार पद खाली बताए जा रहे थे अखबार द्वारा कि लगभग इतने ही पद खाली हैं। छः हज़ार एमजीजीएस विद्यालय लगभग टोटल थे, तो उसमें एक विद्यालय में पाँच शिक्षक का नियम था और तीन सहायक शिक्षक, तो उसके हिसाब से माने तो सभी शिक्षकों का लग जाना तय था। एक तरफ ट्रांसफ़र, अब ट्रांसफ़र की बात को यहाँ सरकार द्वारा भुला दिया गया कि कार्मिक इस बात को भूल जाए और चुनाव अच्छे से हो जाए। वहीं दूसरी ओर एमजीजीएस को लेकर सभी में था कि ट्रांसफ़र ना हो तो मेरे नंबर अच्छे हैं, मैं चला जाऊंगा। लेकिन फिर भी यहाँ क्या हुआ, कम मार्क्स वाले चले गए और ज़्यादा मार्क्स वाले फिर भी रह गए और सभी शिक्षकों को लिया जाता, सभी पद भरे जाते तो शायद कोई भी नहीं रहता। लगभग शिक्षक जो एमजीजीएस एग्जाम दस अगस्त वाले में उत्तीर्ण थे उनको लगा दिया जाता। अब तीन साढ़े तीन हज़ार शिक्षकों की सूची लेवल फर्स्ट की आई थी, साढ़े तीन सौ लेवल टू के आए थे, सिर्फ साढ़े तीन सौ, जबकि एल टू वालों को ज़्यादा लिया जाना था क्योंकि अंग्रेजी माध्यम विद्यालयों में अंग्रेजी का शिक्षक होना अनिवार्य है। तभी वर्तमान सरकार ने कहा विद्यालय खोले गए लेकिन शिक्षक नहीं है। इसी के लिए लगभग आठ सौ विद्यालय हैं इस बार जहाँ पे कोई एडमिशन नहीं हुआ है एमजीजीएस वाला, लगभग आठ सौ विद्यालय में नहीं बताया जा रहा है। तो इसके लिए अब जो ट्रांसफ़र है उसके बारे में बात करते हैं कि ये पूर्ण रूप से ट्रांसफ़र था या नहीं। चार नंबर बिंदु देखिए, चार नंबर बिंदु में बताया गया है कि संबंधित अभ्यर्थी की वास्तविक वरिष्ठता पदस्थापन में उक्त परिवर्तन से अप्रभावित रहेगी। यानी कि आपका जो अभी आए हो एमजीजीएस में आप, आपकी वरिष्ठता है वो वहीं की वहीं है। अब आपने एक साल ड्यूटी की है यहाँ पे, लेकिन फिर भी आपकी वरिष्ठता बोल रही है। ट्रांसफ़र में ऐसा नहीं होता है। ट्रांसफ़र में जब आप चले जाते हैं तो आपकी वरिष्ठता वहाँ शून्य हो जाती है, नए सिरे से स्टार्ट होती है शिक्षकों के लिए, तृतीय श्रेणी शिक्षकों के लिए। तो अगर ऐसा होता है तो या तो इसको पूर्ण ट्रांसफ़र मानते हैं तब तो वरिष्ठता विलोपित होगी, और ट्रांसफ़र नहीं मानते हैं तो जैसा कि उस आदेश में था MGGS वालों के एक साल का रिजल्ट जो आपका अच्छा रहता है उसके आधार पे आपको आगे लिया जाता है। तो रिजल्ट एक साल का हो चुका है, अब नया स्तर चलने वाला है, तो सरकार इसके बारे में क्या नया फैसला लेती है कि उन्हीं शिक्षकों को वापस वहाँ रखा जाता है या फिर नया स्तर किस आधार पर प्रामाणिकता जांच की जाएगी, या सभी शिक्षकों को मूल ज़िले में भेजा जाता है या उसी ज़िले में जहां आप ड्यूटी कर रहे हैं आपको वहीं का कार्मिक माना जाएगा। अब बहुत सारी बातें हैं, शिक्षकों के कमेंट आ रहे हैं जो कि आपको पता है कि क्या क्या विचार उनके दिमाग में चल रहा है, सर हमें वहीं रखेंगे, वापस भेज देंगे, रिश्ता का क्या होगा। तो उन्हीं के जवाब दिए जा रहे हैं कि अभी तक सब कन्फ्यूज़न है। अब सरकार क्या फैसला लेती है कार्मिकों के हित में ताकि उनका किसी प्रकार नुकसान ना हो। लेकिन MGGS को लेकर जो सरकार के फैसले पिछली सरकार ने किया था, ट्रांसफ़र भी नहीं किए MGGS में, शिक्षकों को भेजा भी नहीं और शिक्षक उत्तीर्ण भी काफ़ी अभी तक पेंडिंग है, उनको भी नहीं लगाया गया। तो बहुत सारे सवाल हैं जो आपके मन में चल रहे हैं और सभी शिक्षक इसको लेकर परेशान हैं। अब देखते हैं क्या होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।